उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी बनाई गई atiq ahmed के भाई अशरफ की बीवी ज़ैनब फातिमा और atiq ahmed की बहन आयशा नूरी पर प्रयागराज पुलिस ने इनाम घोषित कर दिया है। आपको बता दें कि पुलिस कमिश्नर ने बताया है कि दोनों आरोपी महिलाओं पर 25-25 हजार का इनाम रख दिया गया है। अब जो भी माफिया की बीवी यानी कि अतीक की बीवी और बहन को पकड़वाएगा उसे पुलिस पच्चीस हजार रुपए का इनाम देगी। अशरफ की बीवी ज़ैनब और अतीक अशरफ की बहन आयशा नूरी उमेश पाल हत्याकांड के 10 दिन बाद से अब तक फरार बताई जा रही हैं। दोनों ही आरोपियों के घर पर पुलिस कुर्की की कार्रवाई भी की जा चुकी है। ज़ैनब प्रयागराज के हटवा में जबकि आयशा नूरी मेरठ में रहती थी। दोनों अब तक पुलिस की पकड़ से बाहर है, इसलिए दोनों औरतों पर पुलिस ने इनाम घोषित कर दिया है। अगर दोनों नहीं पकड़ी जाती है तो इनाम की राशि और भी बढ़ाई जा सकती है। 24 फरवरी 2023 के दिन, दिन दहाड़े उमेश पाल और उसके दो सरकारी गनर की गोलियां और बम मारकर हत्या कर दी गई थी। हत्या के आरोपियों की तलाश में पुलिस ने अतीक के गुर्गे और अशरफ के ससुराल में रेड की और काफी लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया था। तब ज़ैनब और आयशा नूरी से भी पूछताछ की गई थी, लेकिन बाद में पुलिस ने दोनों को छोड़ दिया था। इसके बाद ज़ैनब और आयशा नूरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अतीक अशरफ का बचाव किया था और उल्टा पुलिस कार्रवाई पर ही सवाल उठाए थे। पुलिस ने अब जांच आगे बढ़ाई तो साफ हुआ कि ज़ैनब और आयशा नूरी को हत्याकांड की जानकारी पहले से थी और अतीक की बहन आयशा नूरी के मेरठ वाले घर में हत्याकांड के बाद बमबाज गुड्डू मुस्लिम और अतीक का बेटा असद आए थे और अतीक के बहनोई अखलाक से पैसा लेकर दिल्ली के लिए रवाना हो गए थे। पुलिस अखलाक को पहले से ही जेल भेज चुकी है। जांच के बाद पुलिस ने एफआईआर में इन दोनों महिलाओं का नाम भी शामिल करके इस हत्याकांड का आरोपी उन्हें बनाया था। तब से ही दोनों औरतें लगातार पुलिस की आंख में धूल झोंक रहे, झोंक रही हैं, फरार हैं। अशरफ की बीवी ज़ैनब काफी शातिर और चालाक बताई जा रही है। अशरफ के जेल जाने के बाद ज़ैनब ही अशरफ की वसूली और ज़मीनों की खरीद बिक्री का हिसाब रखती है। ज़ैनब और उसके घर वालों ने बमरौली में वक्फ बोर्ड की 50 करोड़ की ज़मीन काट कर बेच दी थी और खुद के लिए एक आलीशान कोठी इसी वक्फ बोर्ड की ज़मीन पर बनवाया था। हालांकि बाद में जब मामला खुला तो ज़ैनब और उसके भाइयों पर मुकदमा दर्ज हुआ और कोठी पर कुर्की की कार्रवाई हुई। आपको बता दें कि ज़ैनब, ज़ैनब अब तक दो मुकदमों में वांछित है और अतीक की बहन उमेश पाल हत्याकांड में दर्ज मुकदमे में वांछित है। अशरफ की बीवी ज़ैनब ने गिरफ्तारी से बचने के लिए हाईकोर्ट में अर्जी भी दाखिल की थी और याचिका दाखिल करने खुद अपने वकील के साथ हाईकोर्ट पहुंची थी। बुरके में होने की वजह से कोई उसे देख नहीं पाया था, लेकिन हाईकोर्ट के सीसीटीवी कैमरे में उसके बुरके की कुछ फुटेज रिकॉर्ड हुई थी।
आपको बता दें कि हाईकोर्ट ने ज़ैनब को कोई राहत नहीं दी थी तब, और उसके बाद से ही ज़ैनब की लोकेशन कभी दिल्ली में तो कभी गांव हटवा में मिली, लेकिन पुलिस पहुंचती है तो पहले से ही फरार हो जाते हैं। हालांकि इस बीच पुलिस को ये सुराग जरूर मिला था कि आयशा नूरी और ज़ैनब एक साथ ही कहीं फरारी काट रही है। उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी अतीक की बीवी शाइस्ता पर पुलिस ने पचास हजार का इनाम पहले ही घोषित किया हुआ है और अब अतीक की बहन आयशा और अशरफ की बीवी ज़ैनब पर भी पच्चीस पच्चीस हजार का इनाम घोषित किया गया है। लेडी, तीनों ही लेडी डॉन अब तक नहीं पकड़ी गई हैं और इसके पीछे खास वजह है कि तीनों औरतें बुरके में ही रहती हैं। सूत्रों का कहना है कि बुरका ही इन तीनों महिलाओं की ढाल है, जिसकी वजह से लगातार पुलिस को ये चकमा देती आ रही हैं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।